Good morning traders, day trading live education में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। डेट है आज का अगस्त 28, आज वेडनेसडे है एंड टाइम हो रहा है नौ बज के तीन मिनट। सो ट्रेडर्स, कल का ट्रेड आप लोगों ने देखा, कल हम लोगों ने बाइंग के लिए प्लान किया था एक छोटा सा क्वांटिटी में एंड कल मार्केट बहुत ज़्यादा ह्यूज वोलेटिलिटी क्रिएट कर रहा था, इसलिए हम लोग ये चाह रहे थे कि हम लोग अपने कैपिटल के साथ में रिस्क ना लें। ह्यूज वोलेटिलिटी में क्या होता है ना, हो सके तो आप बड़ा पैसा कमा लेंगे या फिर आप बड़े पैसे को लॉस भी कर सकते हैं। हम लोग सिर्फ प्रॉफिट्स के बारे में क्यों सोचते हैं, हम लोग ये क्यों नहीं सोचते हैं कि हाई वोलेटिलिटी में ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के बजाय अगर हम लोगों का नुकसान हो जाए, गलत एनालिसिस अगर हम लोग कर ले एंड गलत होना कोई बड़ी बात तो नहीं है। इसी कारण मैक्सिमम लोग एक सही डायरेक्शन में नहीं बने रह पाते हैं, उनका माइंडसेट बहुत जल्दी वीक हो जाता है क्योंकि वो एक लॉसेस में चले जाते हैं एंड वो लॉस रिकवर हो नहीं पाता, वो छोटा छोटा लॉस एक टाइम में बहुत बड़े लॉस बन जाता है एंड वो बड़े लॉस जब आपको याद आएगा ट्रेड करने के टाइम में आपका एनालिसिस रॉन्ग हो जाना कोई बड़ी बात नहीं है। तो हर एक चीज़ आपके लॉसेस के ऊपर में ही डिपेंड है कि आप यहाँ पे मोटिवेट नहीं हो पा रहे हैं एंड ये बहुत कॉमन है। जब मेरा भी अगर बड़ा लॉस हुआ रहेगा ना तो कोई भी ट्रेड करने में मैं डरूंगा कि कहीं इस ट्रेड में भी तो मेरा नुकसान ना हो। कल यहाँ पे आप लोगों ने देखा जब मार्केट हाई वोलेटिलिटी क्रिएट किया, हम लोगों ने पेशेंसली वेट किया, कुछ नहीं किया हम लोगों ने, बस हम लोगों ने मार्केट को देखा, एक बहुत वैलिड ट्रेंड लाइन हम लोगों ने प्लॉट आउट किया था एंड काफ़ी टाइम पहले ही ये एरिया हम लोगों ने मार्कआउट करके रखा हुआ है कि ये एक रेजिस्टेंस है। अगर आप देखेंगे इसी रेजिस्टेंस को मार्केट मल्टीपल टाइम अभी तक रिस्पेक्ट कर रहा है। सो कल हम लोगों ने ना पेशेंसली पहले वेट किया, वेट करने के बाद जो मार्केट का डिफिकल्टीज वाला एरिया था ना, ये वाला मैंने कहा ना, इस एरिया से अगर ऊपर जाएगा तो थोड़ा बहुत स्ट्रेंथ मार्केट में आएगा। तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, स्ट्राइक प्राइस ऐड करके हम लोग निकल गए। निकलने का भी रीज़न क्या था कि अब जो है ये हाई ब्रेकआउट हो रहा है एंड ये हाई के ब्रेकआउट पे मार्केट लोगों को ट्रैप कर सकता है बहुत इजीली एंड मार्केट ने वही चीज़ किया। यहाँ पे अगर आप देखेंगे बुलिश बिहेवियर दिखाने के बाद से आप लोगों ने देखा यहाँ पे मार्केट किस तरीके से फॉलिंग को कंटिन्यू कर दिया। कोई बड़ी बात नहीं है, ऊपर से डाउन मोशन कंटिन्यू कर रहा था तो लास्ट में एक फॉल का आना कोई बड़ी बात नहीं। I hope आप लोग जो है एनालिसिस को प्रॉपरली सीख रहे हैं and during the live market हर एक चीज़ों को अप्लाई करके आपका ट्रेडिंग पहले से बहुत इंप्रूव हो गया होगा। जो आप लोग कमेंट करते हैं, आप लोग कमेंट से मुझे पता चल जाता है किसका कितना नॉलेज है। बहुत सारे लोग ट्रेंड हो चुके हैं एंड अगर अभी तक आप ट्रेंड नहीं है, नहीं समझ में आ रहा है, तो आप पहले ये आइडेंटिफाई कीजिए कि आपकी गलतियां कहाँ हो रही है एंड आप किसको फॉलो कर रहे हैं। वेट करेंगे, देखते हैं आज किस तरीके से मार्केट हम लोगों को एक न्यू लर्निंग देता है, चाहे वो लॉस हो चाहे वो प्रॉफिट हो। देखते हैं आज के मार्केट में किस तरीके से हम लोग सर्वाइव कर पाते हैं। टाइम हो रहा है नौ बज के छह मिनट, वेट करेंगे, ओपन होने देंगे मार्केट को आवली टाइम फ्रेम के हिसाब से। जो हम लोगों ने ये लेवल को प्लॉट आउट किया था, मैंने कहा था ना ये गैप एरिया है, ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है, इसी लेवल से ही जो है मार्केट अभी तक रुका हुआ है। मार्केट को ये पता है कि हम बहुत ज़्यादा ऊपर हैं, मुझे थोड़ा सा पॉज लेने की ज़रूरत है। लेकिन पॉज क्यों लेंगे? लोगों को नहीं दिखना चाहिए वो पॉज, क्योंकि अगर लोग नहीं देखेंगे मार्केट हेवी बुलिश है तो लोग इन्वेस्ट कैसे करेंगे। अब जिनको नॉलेज है डे ट्रेडिंग के बारे में, ठीक है, वो क्या कभी टॉप में एंटर करते हैं, कभी बाय करते हैं? वो नहीं करते हैं। कौन करते हैं यहाँ पे बाय? अब आप सोच लीजिए कौन बाय करते होंगे। जिनको डे ट्रेडिंग के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, चार्ट्स के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, वो लोग यहाँ पे हाई पे इन्वेस्ट करेंगे, बाइंग करेंगे। लेकिन आप लोगों को पता है कि मार्केट किस सिचुएशन में है, मार्केट ऊपर में है ट्रेडर्स, मार्केट थोड़ा बहुत नीचे भी आ सकता है, थोड़ा बहुत करेक्शन लेना कोई बड़ी बात नहीं है मार्केट के लिए। एंड अगर मार्केट ने ये फॉल को कंटिन्यू नहीं किया तो एटलीस्ट जो है यही लेवल से फिर से वो मोशन ऊपर के साइड में, ताकि हमें दिखे कि हाँ ये ट्रू प्राइस बिहेवियर अपसाइड की तरफ में जा रहा है, तभी हम लोग यहाँ पे कुछ बाइंग के लिए प्लान करेंगे। मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन एक बार में बड़ा करेक्शन भी मार्केट कभी-कभी करता है, तो इस करेक्शन से आपका ह्यूज लॉस ना हो जाए, बस इस चीज़ का ध्यान रखना। ओके, वेट करेंगे। अगर आप लोगों को मेरा डे ट्रेडिंग एजुकेशन पसंद आए, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। टाइम हो रहा है नौ बज के आठ मिनट। लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, वरना कुछ भी समझ नहीं पाएंगे। ओपन होने दीजिए मार्केट को, ड्राइव होने के लिए छोड़ देंगे थोड़ा सा, फिर देखते हैं किस तरीके से प्राइस बिहेवियर मार्केट क्रिएट कर रहा है। ओके, सो टाइम हो रहा है नौ बज के उन्नीस मिनट। वैसे यहाँ पे जो है ना मार्केट फ्लैट ओपनिंग के साथ में ड्राइव कर रहा है। एंड प्रीवियस में अगर आप देखेंगे तो एक सपोर्ट है ये वाला एरिया, ठीक है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कहीं ना कहीं रोल प्ले करेगा। अगर इससे नीचे आएगा तो मे बी सेलर्स थोड़ा बहुत एक्टिव हो सकते हैं, हमें ये चीज़ पता है। पाँच मिनट के चार्ट टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंगली ऊपर से डाउन मोशन कंटिन्यू है, ये चीज़ पता है, डाउनफॉल कंटिन्यू कर सकता है मार्केट थोड़ा बहुत। ओके, सो इसी प्लानिंग के साथ में सपोज़ अगर हम लोग यहाँ पे चार्ट टाइम फ्रेम लेंगे पंद्रह मिनट का, एंड इसके नीचे में अगर सपोज़ मार्केट आता है तो क्या कुछ क्वांटिटी एड ऑन करना सही रहेगा। यहाँ पे हम लोग स्ट्राइक प्राइस ऐड करेंगे फिफ्टी वन टू हंड्रेड का। पुट ऑप्शन में सपोज़ अगर बाय करते हैं, ज़्यादा नहीं, ओनली थ्री हंड्रेड क्वान्टिटी, लेकिन मार्केट इसके नीचे में आएगा तभी ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। इसके नीचे में आना इंपॉर्टेंट है। ऊपर से डाउन मोशन है थोड़ा बहुत कंटिन्यू, ये थोड़ा सा हम लोगों का साथ देगा। नीचे आना स्टार्ट तो कर रहा है, कुछ क्वान्टिटी डाउन करेंगे हम लोग, देख लेंगे प्राइस कितना का मिला हम लोगों को, one thirty one point eighty three का प्राइस मिला हम लोगों को, ठीक है। एंड कोशिश करेंगे जो स्टॉप लॉस होगा वो ज़्यादा बड़ा स्टॉप लॉस ना हो। सपोज़ यहाँ पे जो हम लोगों ने शॉर्ट सेलिंग किया हुआ है ना, ये शॉर्ट सेलिंग में अगर सपोज मार्केट ऊपर का मोमेंटम कंटिन्यू करे, सो अगर मार्केट यहाँ से ऊपर जाने लग जाए सो हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे स्ट्रेट को, ठीक है। कुछ अभी हम लोगों का लॉसेस चल रहे हैं, ओके, ध्यान रखना है। यहाँ पे जो हम लोगों ने ट्रेड लिया है ना, थोड़ा सा और एविडेंस होना चाहिए था, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, ये लेवल तक के आसपास में जाएगा, हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे ट्रेडर्स, ओके। एंड यहाँ पे सपोज अगर हम लोग टारगेट की बात करें, थोड़ा सा मैं ज़्यादा टारगेट लूँगा इस ट्रेड में, लेकिन ये सपोर्ट फॉर्म कर लिया क्या ट्रेडर्स? हम्म, दिक्कत में नहीं पड़ जाएंगे क्या हम लोग? बताइए ज़रा कमेंट करके। कैंडल्स बिहेवियर को देख के तो नहीं लग रहा है ट्रेडर्स मेरे को, क्योंकि कैंडल्स बिहेवियर यहाँ पे जो है ना, ये सेलर्स भी हावी हो रहे हैं कैंडल में। इसके नीचे में आएगा ना तो और भी क्वांटिटी ऐड ऑन कर सकते हैं हम लोग ट्रेडर्स, ठीक है। फोर्टी लॉट्स ऐड करें हम लोग टोटल में, ट्वेंटी लॉट्स अभी है हम लोगों के पास में, देख सकते हैं इसके नीचे में आ रहा है मार्केट, इसके नीचे में आ रहा है ट्रेडर्स, ध्यान दीजिएगा। कुछ और भी क्वांटिटी ऐड ऑन करें हम लोग, वन फिफ्टी ज़्यादा नहीं चलिए, फोर फिफ्टी क्वांटिटी है हम लोगों के पास में पुट ऑप्शन में। ओके, हम लोग यहाँ पे ज़्यादा का स्टॉप लॉस नहीं लगाने वाले हैं, काफ़ी केयरफुली हम लोगों को इस ट्रेड को मैनेज करना पड़ेगा। टाइम हो रहा है नाइन ट्वेंटी थ्री। वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। ओके, सो टाइम हो रहा है नाइन थर्टी वन। ट्रेडर्स ध्यान दीजिएगा, मार्केट बहुत ईजीली देखिए नीचे आ रहा है, थोड़ा सा वीक हुआ है मार्केट, लेकिन बहुत ज़्यादा वीक समझने की गलती मत कीजिएगा। As per our F I B retracement bodily level पर अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पे पॉइंट फाइव के एरिया से भी नीचे में है। It means इससे पहले वाला जो एरिया है ना, ये देखिए जॉइंटिंग एरिया, ये एक जॉइंटिंग एरिया बनता है, ठीक है। इससे पहले जहाँ पे मार्केट ओपनिंग हुआ था, ओपन होके थोड़ा बहुत यहाँ पे रुका था मार्केट, है ना, वो एक जॉइंटिंग एरिया का काम कर सकता है। एंड यहाँ पे टारगेट हम लोग मैक्सिमम कितना लगाएंगे ट्रेडर्स, ये ट्रेंड लाइन तक का रखे, इसी ट्रेंड लाइन को एक्सटेंड कर देते हैं। हाँ ट्रेडर्स एकदम ट्रेंड लाइन के पास में है, सीरियसली इस ट्रेड को तो स्क्वायर ऑफ करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन और भी नीचे भी जा सकता है मार्केट। ओके, लॉजिकल जगह तो ये वाला लग रहा है, लेकिन प्रॉफिट देखिए ओनली पंद्रह हज़ार का, जहाँ पे थर्टी थाउजेंड का होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे ओनली एकदम देखिए कम हो गया प्रॉफिट, और भी ज़्यादा कम हो गया। <laughs> वेट करेंगे हम लोग, अपडेट करता हूँ, वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सो, देखा ट्रेडर्स आप लोगों ने यहाँ पे किस तरीके से मार्केट जो है ना एकदम से ट्रेंड लाइन को टेस्ट करते हुए ऊपर चला गया। ठीक है, घबराने वाली बात नहीं है, जब तक इस लाइन के नीचे में है थोड़ा सा वीक है, लेकिन ट्रेंड लाइन का सपोर्ट मिला ना मार्केट को, इसीलिए थोड़ा सा ऊपर गया। मे भी हो सकता है ये प्रीमियम खा गया एंड जो प्रॉफिट मिलना था ट्वेंटी थाउजेंड तक के आसपास का एटलीस्ट, वो अब शायद ना मिले। देखते हैं, फिर भी हम लोग पूरा ट्राई करेंगे कहाँ तक इस ट्रेड को मैनेज कर पाए। लेकिन अभी मुझे लग रहा था कि जब इस लेवल पे आया ना तो मुझे वही लॉजिकल प्लान के हिसाब से स्क्वायर ऑफ कर देना चाहिए था। कमेंट कीजिएगा आप लोग कि क्या ये चीज़ करना चाहिए था। मैं हमेशा करता हूँ, आज मैं वेट कर गया थोड़ा सा। वेट नहीं करना होता दोस्तों, लॉजिकल जगह में निकलने का ट्राई कीजिएगा, इमोशन मत लाइएगा कि वेट कर जाते हैं, वेट कर जाते हैं, काश थोड़ा सा और नीचे आ जाए। बड़ा क्वान्टिटी तो है अपने पास में, है ना, बड़ा प्रॉफिट मिल जाए पचास हज़ार का, वो कभी हाथ में आता नहीं है, आपका एक्सपेक्टेशन रह जाता है, एट the end आप अनप्रॉफिटेबल बन जाते हैं। सो ध्यान रखना होगा आपको हर एक बातों का। सेलर्स हावी है मार्केट में, घबराने वाली बात नहीं है। मार्केट जब ऊपर जा रहा है ना, जैसे ही मार्केट ऊपर जा रहा है, यहाँ पे भी वही सेम कैंडल दिखाई दिया था हम लोगों को, seller seller sell sell sell, है ना। तो यहाँ पे सेलर्स कहीं ना कहीं एक्टिव होना चाह रहे हैं। सो इस बात को समझना ज़रूरी है। जल्दबाजी में अपने ट्रेड को स्क्वायर ऑफ कर देना समझदारी नहीं होता एक ट्रेडर के लिए। लेकिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम हम लोगों को फेस करना पड़ रहा है, जो है प्रीमियम डीके का। अगर आप देखेंगे तो प्रीमियम डीके हुआ है एंड बहुत ज़्यादा हुआ है, ठीक है। अठारह उन्नीस हज़ार का प्रॉफिट एकदम से आपका दस हज़ार तक में अटका हुआ है। देखते हैं नीचे आना कंटिन्यू कर रहा है, स्क्वायर ऑफ कर देंगे हम लोग ट्रेड को। ओके, सो ट्रेड्स टाइम हो रहा है 9:52। यहाँ पे देखा आप लोगों ने मार्केट थोड़ा सा और नीचे आया था, लेकिन मुझे सोलह सत्रह हज़ार का प्रॉफिट पसंद नहीं आया, जिसकी वजह से कुछ अभी हम लोगों का आठ दस हज़ार के आसपास का, सात आठ हज़ार के आसपास का लॉस चल रहा है। ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, डिफरेंट डे में डिफरेंट मार्केट कंडीशंस मोमेंटम हो सकते हैं आपके साथ में। मार्केट कंटिन्यू सिर्फ फॉल ही नहीं करता है, अगर वो फॉल करता है तो वो ऊपर में अपने आप को थोड़ा बहुत मेंटेन भी करता है, ये हमें पता है। तो हमारे लिए कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात उन लोगों के लिए है, पैनिक वो लोग होंगे जिनको मार्केट का प्रॉपर सही नॉलेज नहीं है। देखते हैं आज के डे में फोर फिफ्टी क्वान्टिटी के साथ में भी क्या कुछ प्रॉफिट कमा पाएंगे। उम्मीद कम हो गया, may be cost to cost के आसपास में निकलना पड़ेगा। Let's see what happen. Time हो रहा है 9:53। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है तो। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है दस बज के सात मिनट। फाइनली जो है ना मोशन जो है ना थोड़ा बहुत फॉलिंग की तरफ में कंटिन्यू कर रहा है। ट्रेड को स्क्वायर ऑफ करेंगे। प्रीमियम आप लोग देख रहे हैं कितना तेज़ी से डिक्रीज हो रहा है। अभी बीस हज़ार का प्रॉफिट चल रहा था, अभी देखिए दस हज़ार का आ गया, मतलब हल्का सा ऊपर जा रहा है, आधा प्रॉफिट हो जा रहा है थोड़ा सीरियसली। मतलब ऑप्शन बायर्स को कितना ज़्यादा दिक्कत फेस करना पड़ता होगा ड्यूरिंग the live market. लोग दिखा देते हैं कितना इजीली बड़े क्वांटिटी में एक लाख का प्रॉफिट, पचास हज़ार का प्रॉफिट, साठ हज़ार का प्रॉफिट, लेकिन एक रिटेल ट्रेडर जब वो ऑर्डर पंच करके जब ड्यूरिंग the live market इस डिफिकल्टीज को फेस करता है ना, उसको रियलिटी समझ में आता है मार्केट का। ठीक है, जो भी है इस ट्रेड को हम लोग स्क्वायर ऑफ कर देंगे और ज़्यादा टाइम तक होल्ड नहीं करने वाले हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा नीचे आना भी मार्केट के लिए खतरनाक हो सकता है। क्योंकि मार्केट को एक रिट्रेसमेंट अब चाहिए होगा। हम लोग इतना ज़्यादा उम्मीद नहीं कर सकते कंटिन्यूसली मार्केट नीचे ही आता रहे, क्योंकि ऊपर से देखिए फॉलिंग मोशन कंटिन्यू था, इसीलिए मार्केट नीचे है। कोई बड़ी बात नहीं, सिंपल एनालिसिस है बस। लेकिन प्रॉफिट देखिए ट्वेंटी थाउजेंड से एकदम सीधा सात हज़ार आठ हज़ार तक के आसपास चला गया दोस्तों। मतलब ये लेवल पे मार्केट थोड़ा बहुत रुकना चाह रहा है। ओके, यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट देखिए एकदम पाँच हज़ार में आ गया। देखते देखते प्रीमियम देखिए मार्केट भी ऊपर जा रहा है, लेकिन उस हिसाब से जो प्रॉफिट है वो फ्लक्चुएट बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रहा है। ठीक है, हर मार्केट में हम लोग कुछ ना कुछ लर्निंग ही मिलता है दोस्तों। ये सब मार्केट से लर्निंग, यही सब जो चीज़ें हैं ना आपको लंबे टाइम तक सर्वाइव कराएगी। ये सब चीज़ें आपको रियलिटी की तरफ में लेके जाएगी कि मार्केट के साथ काम करना कितना ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। इतना आसानी से कोई भी पैसा नहीं कमा सकता है। लोग सोचते हैं कि ट्रेडर कितना आसानी से पैसा कमा रहा है कंप्यूटर में बैठ के। सो टाइम हो रहा है दस बज के नौ मिनट। देखते हैं स्ट्रेट को अब हम लोगों को स्क्वायर ऑफ ही कर देना है। ज़्यादा टाइम तक होल्ड करेंगे प्रीमियम डीके होगा तो फंसाएगा मार्केट। ओके ट्रेडर्स ध्यान दीजिएगा, टाइम हो रहा है दस बज के बीस मिनट। काफ़ी टाइम से मार्केट परेशान कर रहा है हम लोगों को, इसी लेवल के आसपास से ही घूम रहा है मार्केट बार बार। यहाँ पे स्ट्रेट को हम लोगों को स्क्वायर ऑफ करना है क्योंकि यहाँ से बाउंस लेने का भी चांसेस बहुत ज़्यादा लग रहा है कहीं ना कहीं। इतने टाइम तक नहीं होल्ड करते दोस्तों एक ही लेवल को। ये एरिया पे ज़रूर कुछ है, इससे प्रीवियस में अगर आप देखेंगे तो आपको आइडिया लगेगा। ये जो एरिया है ना, अगर आप देखेंगे प्रीवियस में ये लेवल तो यहाँ से ही देखिए मार्केट ने एक बड़ा फॉल किया था ना, इसीलिए थोड़ा सा डिसीजन ले रहा है, नीचे नहीं आना चाह रहा है मार्केट। मार्केट के इस डिफ़िकल्टीज़ को हम लोगों को समझना ज़रूरी है। हर दिन बड़ा प्रॉफिट कमाएंगे आप बड़े क्वांटिटी ऐड करके, ज़रूरी नहीं है। ओके, सो यहाँ पे स्ट्रेट को स्क्वायर ऑफ कर देने का ही प्लान करेंगे। हो सकता है स्क्वायर ऑफ करने के बाद बहुत ज़्यादा नीचे जाए मार्केट, लेकिन होल्ड करना सही नहीं लग रहा है दोस्तों। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एकदम से ठीक है पंद्रह सत्रह हज़ार से एकदम आठ हज़ार में आ गया प्रॉफिट हम लोगों का। इससे पहले फिर तेरह हज़ार भी चल रहा था। ठीक है, स्क्वायर ऑफ कर देंगे दोस्तों। एक छोटा सा ही जो है प्रॉफिट लगता है मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, वो भी आइडिया नहीं लग रहा है। आप देख सकते हैं सारा का सारा प्रॉफिट लेके जा रहा है मार्केट सीरियसली, मतलब हल्का सा भी, मतलब प्रीमियम कितना डीके हो रहा है आप देख रहे हैं, कितना ज़्यादा ह्यूज तरीके से हम लोगों को यहाँ पे ऑप्शन का टाइम डीके खा रहा है। फिर भी हम तो कितना सारा वीडियो बना चुके हैं, लोग ट्रेंड हो चुके हैं, समझ में आ चुका है लोगों को रियलिटी कि ऑप्शन ट्रेडिंग में कितना ज़्यादा परेशानी होता है। ईजिली पैसा नहीं बनता है, बनता है लेकिन छोटा सा एक्सपेक्टेशन रखिएगा, ज़्यादा नहीं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सारा का सारा प्रॉफिट तीन हज़ार दो हज़ार में आ गया दोस्तों, देख रहे हैं एकदम से बीस हज़ार भी चल रहा था प्रॉफिट, आप लोगों ने देखा होगा वो चीज़ है ना। बीस हज़ार से सीधा चार हज़ार तीन हज़ार में आ गए हम लोग। ठीक है, मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं, मुझे ये विश्वास है कि कल भी मैं अगर एनालिसिस करूंगा तो हो सकता है चांसेस ज़्यादा रहता, प्रोबेबिलिटी ज़्यादा रहती मैं विन कर जाऊं, इसलिए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता कि आज बड़ा क्वांटिटी था प्रॉफिट नहीं मिल पाया। ठीक है, ब्रोकरेज वगैरह लगे कल, वैसे भी हम लोगों ने ब्रोकरेज कमाई लिया है, दो तीन दिन चार दिन पाँच दिन तक ब्रोकरेज जाएगा हम लोग, कोई बड़ी बात नहीं है। सो यहाँ पे स्ट्रेट को स्क्वायर ऑफ कर देंगे, कॉस्ट टू कॉस्ट ही मिला दोस्तों। देखा आप लोगों ने कैसा कैसा सिनेरियो हम लोगों के साथ में हो सकता है during the live market. Okay, and जितना हो सके मेरे से हर एक चीज़ आप लोगों को मैं रियलिटी दिखाने का ट्राई करता हूँ कि ड्यूरिंग the live market किन किन चीज़ों से हम लोगों को गुजरना होता है। बीस हज़ार का प्रॉफिट से आप देखिए पैंतीस सौ, लेकिन मैं बहुत खुश हूँ। मुझे बस एक ही विश्वास है कि कल तो मैं बहुत इजीली कमा लूँगा क्योंकि मुझे टेक्निकल एनालिसिस आता है, मुझे ट्रेडिंग आता है, मैं कर लूँगा। दिक्कत किन को रहेगी, परेशानी किन लोगों को होगा, जिनको ट्रेडिंग नहीं आता है उतना अच्छी तरीके से। जो लोग बीस हज़ार का प्रॉफिट देख के जब दो हज़ार एक हज़ार बुक करेंगे ना, बहुत तकलीफ होगा उन लोगों को। लेकिन आप लोग ट्रेडर हैं, तकलीफ नहीं होना चाहिए। मिलते एक नेक्स्ट ट्रेड के साथ में, एक न्यू एजुकेशन के साथ में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much, take care.